Hey guys, welcome to Digital Shaquib. आज मैं इस वीडियो में आपको एक छोटा सा ट्यूटोरियल के ज़रिए बताऊंगा AffiliateWP अगर आप प्लगइन यूज़ करते हो, अगर आप चाहते हो कि किस तरीके से हम उसमें कूपन कोड असाइन करें एक पर्टिकुलर एफिलिएट के लिए। फॉर एग्जांपल, मेरा कोई एफिलिएट है जिसका यूट्यूब चैनल है या वो अच्छा प्रमोशन करता है, मैं चाहूँगा कि मैं उसको एक स्पेसिफिक कोड दूँ ताकि वो कोड कोई भी अप्लाई करे तो एक तो डिस्काउंट परसेंटेज कस्टमर को मिले उसके, और एफिलिएट को भी डायरेक्ट उसका कमीशन मतलब असाइन हो जाए। तो उसके लिए हम AffiliateWP में बहुत ही इजी तरीके से विदाउट एनी एक्स्ट्रा प्लगइन हम कर सकते हैं। तो वो आज हम सीखेंगे। ये मेरा WooCommerce Website है और जो AffiliateWP मेरा इंस्टॉल है, एफिलिएट्स में जाऊं तो सिर्फ अभी ये एक डेमो Website है और एक ही एफिलिएट है जिसका यूज़र नेम है Shakib M D one. Shakib M D one. मेरा एडमिन जो है वो लॉगिन है, वो तो साइट का ओनर है, और एफिलिएट मैंने एक दूसरे Email आईडी से क्रिएट किया है जिसका यूज़र है शाकिब एम डी वन। अब इसका मान लो शाकिब एम डी वन का एक यूट्यूब चैनल है Digital Shaquib करके, तो अब वो चाहता है कि उसको एक स्पेसिफिक कूपन कोड दिया जाए जिससे 20% जो उसको कमीशन मिलता है वो तो मिले, साथ ही साथ जब कोई भी कूपन कोड अप्लाई करे और लिंक उसका क्लिक नहीं भी किया हो तो भी उसे कमीशन मिले। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले तो देखो अगर आपका फ्रेश इंस्टॉलेशन है AffiliateWP का और WooCommerce आपका इंस्टॉल है तो आपको सेटिंग्स में जाना होगा AffiliateWP के और इन दोनों को इंटीग्रेट करना होगा, AffiliateWP और WooCommerce को। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एफिलिएट के सेटिंग्स में जाके इंटीग्रेशन पे जाके, और ये WooCommerce यहाँ पे बहुत सारे इंटीग्रेशन है, आपको WooCommerce और भी जो जो आप यूज़ करते हो आप इसे टिक मार्क करके सेव चेंजेस कर देना। मेरा ऑलरेडी मैंने किया हुआ है। अब हमें सिंपली और कुछ नहीं करना है। WooCommerce का जो कूपन सेक्शन है अब मार्केटिंग में है, कूपन्स में जाना है। अब हम उसके लिए एक स्पेसिफिक कूपन बनाएंगे। तो क्योंकि मैंने बोला कि मेरे जो एफिलिएट है उसका नाम है, उसका यूट्यूब चैनल का नाम है Digital Shaquib, तो मैं उसे एक कूपन असाइन कर देता हूं Digital Shaquib करके। अब इसका जो डिस्काउंट परसेंटेज है, याद रहे आप इसे चेंज कर सकते हो, बट मैं जितना मेरा Website, जितना मैं एफिलिएट को देता हूं उसको नॉर्मली 20% उतना ही इसे भी देना चाहूँगा। अब सिंपली जो है एफिलिएट डिस्काउंट जो ऑप्शन ऐड हो गया है वो हमारा WooCommerce और AffiliateWP इंटीग्रेशन के बाद ही दिखेगा आपको। तो यहाँ पे आपको अब जस्ट उसका यूज़र नेम क्लिक करना है और ये सर्च कर रहा है, देखो यहाँ पे आ गया शाकिब एम डी वन, इसे क्लिक कर देना है और हमें इसे पब्लिश कर देना है। ये यूज़र असाइन हो गया आ, उसके कूपन में। अगर मैं एफिलिएट टैब्स ये सब कूपन यूज़ करता तो वो उसको, सॉरी एफिलिएट टैब्स ये सब एड ऑन यूज़ करता तो उसको भी ये कूपन दिखाई दे देता। बट अभी के लिए आप उसे मेल कर सकते हो कि आपके लिए ये कूपन क्रिएट किया है, और जब भी ये कूपन कोई भी यूज़ करके परचेस करेगा आपके Website से तो उसके एफिलिएट में वो कमीशन ऐड हो जाएगा। Thank you so much for watching. छोटे छोटे वीडियोस, छोटे छोटे प्रॉब्लम जो आपको आते हैं उसी पे बात करना ज़्यादा अच्छा रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.